साल दोजार चौबिस में दो सूरे ग्रहन लगने जा रहे हैं और साल का पहला सूरे ग्रहन अप्रेल में लगेगा धार्मिक मानिता के नुसार सूरे ग्रहन अमावस्यात इथी के दिन लगता है इस साल का पहला सूर्य ग्रहन 8 अप्रेल 2024 के दिन सोंबार को लगेगा ये ग्रहन 8 अप्रेल को रात 9 बच के 12 मिनट से सुभा 1 बच के 25 मिनट तक रहेगा क्यानि सूर्य ग्रहन का कुल समय 4 घंटे 49 मिनट रहेगा सूर्य ग्रहन चैत्र मास की कृष्ण पक्ष की अमावस्याती पर लगने जा रहा है इसका सूतक काल आठ अप्रेल को सुभा नौ बच के बारा मिनिट पर शुरू हो जाएंगा जोतिश के नुसार सूर्य ग्रहन का सूतक काल बारा घंटे पहले शुरू हो जाता है हाला कि भारत में सूर्य ग्रहन दिखाई नहीं देगा जिस वज़य से इसका सूतक काल भारत में मान्य नहीं होगा ये सूर्य ग्रहन दक्षणी पस्चिम यूरोप, नौर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, पैसिफिक, अट्लांटिक महासागर, पूर्वी एशिया, ऑस्ट्रेलिया, प्रशांत महासागर, उत्तरी ध्रोप और दक्षणी ध्रोप पर दिखाई देगा ग्रहन के दोरान किसी भी प्रकार के शुप कारे को करना वर्जित माना गया है मान्यता है कि सूर्य ग्रहन के दोरान घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए सूर्य ग्रहन को सीधे आँखों से भी देखना मना है गर्भवती महिलाओं को सुर्य ग्रहन के द्वारान घर में ही रहना चाहिए क्योंकि जोतिश शास्त्र के नुसार सुर्य ग्रहन का असर गर्भ पर पर सकता है ग्रहन के समय सिलाई और बुनाई का काम भी नहीं करना चाहिए ग्रहन के समय रसोई का कोई भी कार्य जैसे खाना बनाना आदी नहीं करना चाहिए ग्रहन के समय तेल लगाना, मालिश करना, नाकुन या बाल काटना भी वर्जित माना गया है ग्रहन के समय में अपने इश्ट देटा का ध्यान करना चाहिए आला कि इस środवाफ़ान भगवान की मूर्ति को छुना नहीं चाहिए ग्रहन समात होने पर सनान कर पवितर जल के छीटे अपने शरीर पर डाले ग्रहन के समय अन और दाल का दान निकाल कर रखे ग्रहन समात होने पर अन दाल किसी को दे दे माननेता है कि ग्रहन के बाद गायक को हरा चारा अक्षियों को दाना किलाने के साथ साथ करीबों को वस्तर का दान करना फल दायक होता है